जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली SSC GD के छात्रों के लिए है जो फेल हुए हैं चाहे पास हुए हैं, जिनका फिजिकल में नंबर आया या नहीं आया। मैं आपको बताऊं कि अब आपको अपने नंबर जल्दी से चेक करने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे SSC GD में कई बार ऐसी मिस्टेक हो जाती है कि बच्चे नंबर जो कट ऑफ फिजिकल की जो कट ऑफ गई है उससे ज्यादा नंबर होने के बावजूद भी उनका जो लिस्ट में नाम नहीं आता। लेकिन अगर वो नंबर जब चेक करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। अगर आपके लिस्ट में नंबर मान लीजिए आपकी कट ऑफ तिरपन गई है और अगर आपके तिरपन पॉइंट जीरो वन या जीरो टू या कुछ भी नंबर है तो आपको हंड्रेड परसेंट इनको फिजिकल में पास करना पड़ेगा। इसके लिए आप कोर्ट में आपत्ति भी दर्ज करा सकते हैं। तो इसलिए आपको नंबर देखना बहुत जरूरी है कि आपके कितने नंबर आए, नॉर्मलाइजेशन से आपके कितने नंबर बढ़े घटे, क्या हुआ और किस कारण। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो बोलते हैं सर हमारे बावन नंबर आ रहे, कट ऑफ हमारे चालीस गई है, लेकिन फिर भी हमारा नाम नहीं है। तो उनको भी अपना ये जो नंबर है, एग्जैक्ट जो नंबर है आपके नॉर्मलाइजेशन के बाद के रो नंबर यानी मुख्य नंबर और नॉर्मलाइजेशन के बाद के नंबर है, वो आपको जरूर देखने चाहिए। किस प्रकार से देखें इसके बारे में और कितने नंबर बढ़े, ये पूरी की पूरी जानकारी इसके बारे में देखिए लाड लोग। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि नीचे मैंने एक वेबसाइट का लिंक दिया है, जो हमारी वेबसाइट है COMMANDOACADEMY.in, उस पर आप डायरेक्ट जा सकते हैं। वहां पर जाके आप क्लिक करिए COMMANDOACADEMY.in पर, वहां पर जाके आपको SSC GD का जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो वहां डालना है और वहां पर जाके आप चेक कर सकते हो। लिखा हुआ मिलेगा आपको SSC GD normalisation number, तो वहां से आप अपना चेक कर सकते हो। नीचे लिंक दिया मैंने ऑफिशियली COMMANDOACADEMY.in का, उस पर जाके SSC GD normalisation number click करिए, वहां पर अपना जो रोल नंबर है वो डालिए और चेक कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा जो मुख्य एक तरीका और है वो वहां से भी आप कर सकते हैं और मैं भी बता दूं। दूसरी बात और बता दूं कि SSC GD के लिए लाड लो जो फिजिकल की डेट है वो आपकी मैं बता पहले भी बताया था कि मई से आपके फिजिकल शुरू हो जाएंगे, पंद्रह मई के बाद की डेटें आने वाली है आपको। इसलिए जो भी बच्चा फिजिकल करने आना चाहता है वो हमारी अकेडमी आ सकता है कुचामन सिटी Rajsthan में, या SSC GD 2023 के लिए जो हमारी गारंटी बैच है वो भी शुरू हो रहे हैं दस अप्रैल से, तो उससे पहले पहले आप आ सकते हैं हमारी अकेडमी कुचामन सिटी Rajsthan में। मोबाइल नंबर जो अकेडमी का है Helpine Number वो आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, उस पर आप कॉल कर सकते हैं। अब एक तरीके से उस वैसे चेक कर सकते हैं वेबसाइट पर जाके। दूसरा तरीका देखिए, अब मैं आपको बताऊं कि कब तक आप देख सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर डेट जाहिर की गई, इसका नोटिस नंबर थ्री है, इस पर जाके देख सकते हो। SSC GD अट्ठाईस मार्च दो हजार बाईस से छब्बीस चार दो हजार बाईस तक देख सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको अगर आपत्ति दर्ज करानी है तो आपको काफी समय मिल जाता है, इसीलिए आपको एक महीने का समय दिया जाता है। और ध्यान रखना ये नंबर जो भी आपका आता है इसका स्क्रीनशॉट लेके सेव कर लेना, क्योंकि बाद में ये एक बार ऑफ हो गया तो फिर कभी ओपन नहीं होगा, फिर आपको कभी पता नहीं चलेगा कि आपके नंबर कितने थे, बाद में भूल जाता है इंसान। ठीक है, अब इसको कैसे चेक करें इसके बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ लाडलो। आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर चेक करना है एसएससी की Official website पे तो कैसे S S C dot N I C पर जाइए, डॉट इन पर जाओगे ये होम पेज खुल जाएगा। होम पेज पर जाके यहाँ पर लॉगिन, रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड और ये कैप्चर कोड लगाना है। फिर आपको लॉगिन करना है। अगर आपको मान लो आप भूल चुके हो तो फॉरगेट पासवर्ड पे करके भी आप ले सकते हो। उसके लिए आपको सिलेक्ट स्टेट करना है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर देके अपना पासवर्ड वापस बदल देना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जाएगा चेक योर रिजल्ट और मार्क, उस पर क्लिक करना, ऑटोमेटिकली आपका चेक करके बता देगा। तो इसको आपको कल यानी 28 तारीख को चेक कर लेना है लाडलो, सभी को कल चेक करना, ठीक है। और जिसके जो प्रॉब्लम आए वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। जय हिंद, जय भारत।